Welcome to my YouTube channel mega projects of Gorakhpur. तो गाइज आज मैं आपको गोरखपुर महानगर के रामगढ़ ताल के किनारे बन रहे नौका विहार फेज टू का कंस्ट्रक्शन अपडेट देने वाला हूं। तो काफ़ी महीनों से आप सबका कमेंट आ रहा था नौका विहार फेज टू का अपडेट दो, नौका विहार फेज टू का अपडेट दो। तो फाइनली आज मैं आप सबके लिए नौका विहार फेज टू का अपडेट लेकर आ गया हूँ। और तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आगे भी गोरखपुर के डेवलपमेंट से रिलेटेड वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। और गाइज अभी हम आ चुके हैं नौका विहार के पास, जो अपना पुराना वाला नौका विहार है। अब यहाँ से हम चिड़ियाघर वाले रोड की तरफ आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं। और गाइज जैसे कि आप देख पा रहे हो नौका विहार से चिड़ियाघर जाने वाली सड़क को भी फोर लेन बना दिया गया है और काफ़ी शानदार सड़क इसको भी बनाया गया है। और यहाँ पर एक छोटा सा चौराहा भी बनाया जा रहा है। और फिर इसके आगे की तरफ बढ़ने पर मैं देख पा रहा हूं कि इस रोड में भी ऑर्नामेंटल स्ट्रीट लाइट्स भी लगा दी गई है, यानी कि जैसे ही ये लाइट रात में जलेगी तो गाइस कितना ज़्यादा शानदार नज़ारा होगा इधर का। और ये जो लेफ्ट साइड में ये जो है जब देख पा रहे हो तो ये बन रहा है जेएसआर प्लाजा। तो बहुत जल्द गोरखपुर वासियों को इसी जेएसआर प्लाजा में मैकडोनल्ड्स, डोमिनोज और केएफसी का आउटलेट बहुत जल्द यहाँ पर खुलने वाला है। और अभी हम जिस सड़क पर चल रहे हैं तो गाइस इस सड़क को भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर बना दिया गया है, लेकिन मैं इस तरफ देख पा रहा हूं कि सड़क को आरसीसी बनाया गया है। चूँकि डामर वाली सड़क पर वाहन चलाते समय बिल्कुल भी वाइब्रेशन नहीं होता है। और हाँ, थोड़ा सा आगे बढ़ने पर सड़क जो है कि डामर वाली बनाई गई है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और ये राइट साइड में जीडी गोयनका पब्लिक स्कूल का सेकेंड ब्रांच इसी क्षेत्र में खुल चुका है। और गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हो काम तो भाई काफ़ी तेज़ी के साथ चल रहा है। इधर के इलाके में डेवलपमेंट ज़ोरों शोरों से चल रहे हैं। और काफ़ी टाइम से गाइस आप सबका कमेंट आ, आता था जैसे नौका विहार फेज़ टू के अपडेट के लिए, तो मैं अपडेट नहीं दे पा रहा था उस प्रोजेक्ट पर, लेकिन आज मैं आप सबको नौका विहार फेज़ टू पर अपडेट दूंगा। और इस वीडियो के आखिरी में मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि बहुत जल्द अपने इसी रामगढ़ ताल में शुरू होने जा रहा है एक और नेशनल गेम। और इस बार भी इस नेशनल गेम की मेज़बानी मिली है रामगढ़ ताल के किनारे स्थित इंटरनेशनल वाटर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को, तो जो कि गोरखपुर के लिए काफ़ी अच्छी बात है। और अभी हम इस सड़क पर चल रहे हैं, अभी भी सड़क पर बहुत सारे काम होना बाकी है। अभी एक लेयर की पिचिंग अभी और होगी, उसके बाद वाइट पट्टी भी डाली जाएगी। तो अभी कुछ कुछ काम अभी भी इस रोड में भी बाकी रह गया है। और बस अब हम सामने की तरफ पहुंचने वाले हैं देवरिया बाईपास वाले रोड में, चूँकि उस सड़क को भी फोर लेन बनाया जा रहा है। और मैं आपको एक बहुत जल्द नया वीडियो लेकर आऊँगा देवरिया बाईपास इस फोर लेन प्रोजेक्ट को लेकर, जिसमें मैं आपको पूरा का पूरा देवरिया बाईपास रोड 10 किलोमीटर लंबा रोड कवर करने वाला हूँ। और ये है गाइस देवरिया बाईपास रोड। और बस अब हम कुछ ही मिनटों में पहुंचने वाले हैं नौका विहार फेज़ टू के एंट्री गेट पर। और गाइस जिस हिसाब से प्रशासन दावा कर रहा है कि दिवाली के पहले पहले Deoria bypass four lane road पूरी तरह बनकर रेडी हो जाएगा, आपको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
ऐसे तो इसके पहले भी मैंने देवरिया बाईपास रोड पर वीडियो दिखाया था, जिनमें से ज़्यादातर एरिया में तो पिचिंग का काम पूरा कर लिया गया है, लेकिन यही कुछ दूर का हिस्सा बाकी रह गया है, जिनमें पाम पैराडाइज टाउनशिप से लेकर के जिमनी गार्डेनिया अपार्टमेंट तक का हिस्सा लगभग लगभग बाकी रह गया है। बाकी हिस्से का काम लगभग लगभग पूरा कर लिया गया है। तो मैं उसका भी वीडियो बहुत जल्द दो तीन दिन के अंदर अंदर लाने वाला हूँ। और बस अब कुछ समय और, यानी कि एक महीने के अंदर अंदर यह सड़क भी पूरी तरह फोर लेन बनकर तैयार होने वाला है, जैसा कि प्रशासन दावा कर रहा है। और गाइस, इसी नवरात्रि में गोरखपुर महानगर की छह सड़कों का शिलान्यास का कार्यक्रम भी होने वाला है, जिनमें शहर की छह सड़कों का फोर लेन बनाने का काम शुरू होने वाला है, जिनमें Asran Pipraich four lane, Asran Mohaddipur four lane, इसके अलावा Rajghat Domingarh Mahesra four lane, H N Singh चौराहे से गोरखनाथ वाली सड़क फोर लेन, विरासत गलियारा, तो वहीं माधोपुर से लेकर के ग्रीन सिटी कॉलोनी तक वाली सड़क भी बनने वाली है। तो लगभग छह सड़कों का शिलान्यास का कार्यक्रम इसी नवरात्रि में होने वाला है। अभी डेट डिसाइड नहीं किया गया है, अब जैसे ही मुझे कुछ जानकारी मिलेगी मैं आपको दोबारा वीडियो के माध्यम से शेयर करूंगा। और गाइस, अब हम ट्रेवल करते हुए बस अब हम पहुंचने वाले हैं गोरखपुर के चिड़ियाघर के पास, और ठीक चिड़ियाघर के बगल से ही नौका विहार फेज टू का काम चल रहा है। और ये रहा गेट गाइस, तो यही एंट्री पॉइंट होने वाला है नौका विहार फेज टू के लिए। और गोरखपुर में बनने वाला है नौका विहार फेज टू की अगर लंबाई की बात की जाए तो 1.7 किलोमीटर लंबा होने वाला है, यानी कि डेढ़ किलोमीटर से भी ज़्यादा लंबा होगा, जो कि अपने पुराने नौका विहार से भी ज़्यादा लंबा होने वाला है। तो अब हम अंदर की तरफ आ चुके हैं और गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पर चारों तरफ कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहे हैं। तो यही होने वाला है गोरखपुर का नौका विहार फेज टू। और ये देखो गाइज, ये बनाया गया है घाट, और ऐसे ऐसे नौका विहार फेज टू में चार से पाँच घाट बनाए गए हैं। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर आपको वॉकिंग ट्रैक भी मिलने वाला है, और भी और भी बहुत सारी सुविधाएं आपको नौका विहार फेज टू में मिलेंगी। और ये राइट साइड में क्या बन रहा है बट क्लियर मुझे समझ में नहीं आ पा रहा है कि बन क्या रहा है, बट अब जो कंस्ट्रक्शन में बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाएगी तब क्लियर हो पाएगा कि क्या बनना है। बट अभी प्रेजेंट टाइम का करंट स्टेटस देखकर यही लग रहा है कि कम से कम अभी दो ढाई महीने का समय भी और लग सकता है, क्योंकि अभी बहुत सारे काम होने बाकी हैं। जैसे कि ये जो सड़क है, इस सड़क को बनाया जाएगा, सड़क को बनाने के साथ ही रेलिंग्स की पेंटिंग की जाएगी, और और भी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को डेवलप करना है। जैसे कि इस रेलिंग के राइट साइड में जो आप रामगढ़ ताल देख पा रहे हो, अभी इसकी साफ़ सफाई भी पूरा करना पड़ेगा। अब हम आगे बढ़ते हुए दूसरे घाट के पास आ चुके हैं। चूँकि घाट का डिज़ाइन तो सेम ही है, लेकिन चार से पाँच इस तरह के प्लेटफॉर्म बनाए गए हैं और इन्हीं प्लेटफॉर्म से यहाँ पर भी बोटिंग की भी शुरुआत होने वाली है। इसके लिए दो कंपनियों को जीडीए ने टेंडर दे भी दिया है और उम्मीद यही है कि जितनी जल्दी ये नौका विहार फेज टू बनकर रेडी हो जाएगा, उसके बाद इधर से भी बोट्स का संचालन शुरू कर दिया जाएगा। चूँकि नौका विहार फेज टू बनने के बाद इधर के लोगों को काफ़ी ज़्यादा सहूलियत मिलेगी। जो लोग सिक्टौर चौराहे के आसपास रहते हैं, सहारा सिटी में जितने भी लोग निवास करते हो या पाम पैराडाइज टाउनशिप में रहने वाले लोग हों, अब इन सभी लोगों को अपने पुराने नौका विहार जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब वह इसी नौका विहार फ़ेज़ टू पर आकर के लुत्फ़ उठा सकेंगे और इस नौका विहार फ़ेज़ टू से शिकारा बोट का भी संचालन होने वाला है। चूँकि शिकारा बोट का संचालन कश्मीर के डल झील में किया जाता है, तो अब अपने रामगढ़ ताल में भी इस तरह की बोट्स का संचालन होने जा रहा है। तो ये गोरखपुर शहरवासियों के लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी है कि अब गोरखपुर को एक और नया नौका विहार का सौगात मिलने जा रहा है, जो कि पुराने वाले नौका विहार से भी ज़्यादा लंबा होने वाला है। चूँकि इसकी लेंथ 1.7 किलोमीटर, तो मैं पैदल बहुत ज़्यादा दूर तक तो मैं आपको नहीं दिखा पाऊँगा। चूँकि मैं बाइक से आ रहा था तो बाइक को लेकर यहाँ के जो संचालन है उन्होंने मना कर दिया, तो इसलिए मैं पैदल ही आ गया अंदर। तो बट अब अगली बार जैसे ही मुझे परमिशन मिलेगी तो मैं आपको पूरे बाइक के साथ मैं आपको पूरा 1.7 किलोमीटर लंबा ये नया नौका विहार फ़ेज़ टू का अपडेट दे पाऊँगा। क्योंकि गाइस एक तो इतनी तेज़ धूप है, सो इसलिए भी ज़्यादा दूर तक आगे भी नहीं जा सकते। और ये रहा नौका विहार फ़ेज़ टू का मैप है, जो कि चिड़ियाघर के बाउंड्री है, ठीक उसी के समानांतर ये चलते हुए चला जाएगा। तो ये गोरखपुर शहर को एक और नई सौगात मिलने जा रही है, एक और नया पर्यटक स्थल गोरखपुर के लिए लगभग लगभग बनकर बस रेडी ही होने वाला है। और एक और अच्छी अपडेट ये है कि बहुत जल्द अपने रामगढ़ ताल में फ्लोट होटल का भी निर्माण कार्य शुरू हो सकता है। इसको लेकर के जीडीए की तरफ से प्रस्ताव बनाया जा रहा है। अब अपने इस रामगढ़ ताल के अंदर यानी झील के बीचों बीच में लोग होटल का भी लुत्फ उठा सकेंगे। तो अब हम बात करते हैं गोरखपुर में शुरू होने वाली रोइंग की राष्ट्रीय प्रतियोगिता को लेकर। तो गोरखपुर के रामगढ़ झील में रोइंग की राष्ट्रीय प्रतियोगिता शुरू होने जा रही है और इसको लेकर तैयारियां भी जोरों शोरों से चल रही हैं। इसी माह के 22 से 26 अक्टूबर के बीच में यह प्रतियोगिता शुरू होने वाली है और इसमें देश भर के 250 से भी ज़्यादा नेशनल प्लेयर्स इस गेम में भाग लेने वाले हैं और इस कार्यक्रम में योगी जी भी शामिल होने वाले हैं। तो गाइस अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में फिर किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।